जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम ba 3rd semester का geography का चैप्टर फर्स्ट देखेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे पर्यावरण की संकल्पना और घटक। अगर आपने सिलेबस नहीं देखा है, सिलेबस आपको 3rd semester geography का नहीं पता है, तो हमने वीडियो पहले ही अपलोड कर दिया है। आप हमारे चैनल पर विजिट कीजिए, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी ba 3rd semester geography classes. वहाँ पर सभी क्लासेस geography की आपको चैप्टर वाइज प्राप्त कराई जाएंगी। साथ ही साथ अगर आप नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर सभी क्लासेस की सभी चैप्टर्स की आपको नोट्स प्राप्त कराई जाती हैं। साथ ही साथ यह कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप किस यूनिवर्सिटी से हैं और geography में क्या-क्या सब्जेक्ट्स आपने लिए हैं, जिससे आपका वह सिलेबस भी कंप्लीट कराया जा सके हमारे चैनल के द्वारा। तो चलिए शुरू करते हैं पर्यावरण की संकल्पना और घटक के बारे में। पर्यावरण की घटक और संकल्पना को जानने से पूर्व हम पर्यावरण को समझना चाहेंगे। पर्यावरण जब हम समझ लेंगे तो उनके घटकों को और संकल्पना को, उनके प्रकारों को अच्छे से समझ पाएंगे। तो पर्यावरण आखिर होता क्या है? पर्यावरण से अभिप्राय हमारे चारों ओर फैले हुए उस वातावरण एवं परिवेश से है जिससे हम घिरे रहते हैं। अर्थात हमारा जो वातावरण है, जो परिवेश है, जिससे हम चारों तरफ से घिरे हुए हैं, वही पर्यावरण कहलाता है। परिधन आवरण, हमारे चारों तरफ जो आवरण है जिससे हम घिरे हुए हैं, वही क्या कहलाता है? पर्यावरण कहलाता है। प्रकृति में विद्यमान समस्त जैविक तथा अजैविक घटक मिलकर पर्यावरण की रचना करते हैं। अर्थात जल, वायु, भूमि, सूर्य प्रकाश, वनस्पति, जंतु, मानव इत्यादि पर्यावरण के घटक या तत्व हैं। पर्यावरण किन किन चीज़ों से मिलकर बना है, मतलब इसकी रचना कैसे हुई है, अनेक घटकों से मिलकर बना है। जैविक घटक, अजैविक घटक सभी से मिलकर बना हुआ है। जैसे जल है, वायु है, भूमि है, सूर्य का प्रकाश है, वनस्पति है, जंतु है, मानव इत्यादि। यह क्या है? पर्यावरण के घटक या तत्व हैं। ब्रह्मांड में संभवतः पृथ्वी की ही एकमात्र ऐसा खगोलीय पिंड है जहां जीवन के अनुकूल प्राकृतिक दशाएं पाई जाती हैं। मतलब जीवन के अनुकूल प्राकृतिक दशाएं पृथ्वी पर ही पाई जाती हैं और किसी भी ग्रह पर नहीं पाई जाती हैं। इसी कारण यहाँ जीवों का विकास संभव हो सका है। स्थल, जल एवं वायुमंडल तीनों ही जीवों का अस्तित्व पाया जाता है। मतलब स्थल पर भी जीव पाए जाते हैं और जल में भी पाए जाते हैं और वायुमंडल में भी पाए जाते हैं। पर्यावरण का अर्थ व परिभाषा हम देखेंगे, meaning and definition of the environment. पर्यावरण शब्द अंग्रेजी के environment का हिंदी अनुवाद है, जो दो शब्दों से मिलकर बना है, इन्वायरोन तथा मेंट से मिलकर बना हुआ है।
इसका अर्थ क्रमशः घेरना, इनसर्कल तथा आसपास सराउंडिंग्स होता है, अर्थात आसपास से घिरा हुआ। अन्य शब्दों में जो कुछ भी हमारे चारों ओर या हम चतुर्दिक जिन दिशाओं से घिरे हुए हैं वही पर्यावरण कहलाता है। कुछ विद्वानों ने environment शब्द के स्थान पर मिलियू हैबिटेट शब्द का प्रयोग किया है। जैसे कि मिलियू एक शब्द है या उसे ही हैबिटेट, कुछ विद्वानों ने इन शब्दों का प्रयोग environment के स्थान पर किया है, जिसका अभिप्राय भी चतुर्दिक दशाओं का कुल योग या समस्त पारिस्थितिकी होता है। पर्यावरण का सरल अर्थ है प्रकृति का आवरण कहा गया है, परितः आवृणोति। हमने पहले ही बताया परिधन आवरण, हम जिस आवरण से घिरे हुए हैं, जिस वस्तुओं से घिरे हुए हैं, वातावरण से घिरे हुए हैं, वह सभी पर्यावरण के अंतर्गत आते हैं। प्राणी जगत को चारों ओर से ढकने वाला प्रकृति तत्व, जिनका हम जाने या अनजाने तथा प्रत्यक्षता या परोक्ष रूप में उपभोग करते हैं, पर्यावरण को अनेक विद्वानों ने परिभाषित किया है, जो कि हम आपको विद्वानों के द्वारा दिए गए उनके पर्यावरण पर मत क्या है उसको भी बताएंगे। अभी हमने सामान्य भाषा में पर्यावरण को समझा। पर्यावरण जैसे कि आप अच्छे से समझ जाते हैं पर्यावरण क्या कहलाता है, लेकिन आपके परीक्षा में अगर आ जाता है तो आप लिख देते हैं, लेकिन अगर उसमें साथ-साथ किसी एक विद्वान द्वारा दी गई परिभाषा को लिख देंगे तो जो आपका चेक करने वाला कॉपी होगा वो आपको अंक ज़्यादा देगा, क्योंकि विद्वानों के द्वारा दी गई परिभाषा को जब वह देखेगा तो वह समझ जाएगा कि हाँ लड़के ने, बच्चे ने कुछ पढ़ा हुआ है। तो चलिए देखते हैं विद्वानों के द्वारा दिए गए पर्यावरण की परिभाषा को। पहली परिभाषा हम देखेंगे वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग के भूगोल परिभाषा कोश के अनुसार। भूगोल परिभाषा कोश के अनुसार पर्यावरण क्या है? पर्यावरण चारों ओर की उन बाहरी दशाओं का संपूर्ण योग है जिसके अंदर एक जीव अथवा समुदाय रहता है या कोई वस्तु उपस्थित रहती है। पर्यावरण क्या है? पर्यावरण चारों ओर की उन बाहरी दिशाओं का संपूर्ण योग है जिसके अंदर क्या रहता है? जीव रहता है, एक समुदाय रहता है या वस्तु उपस्थित होती है। यह किसके अनुसार थी? भूगोल परिभाषा के कोश के अनुसार। दूसरा है प्रमुख पारिस्थितिकीविद ए जी टांसले के अनुसार प्रभावकारी दशाओं का वह संपूर्ण योग जिसमें जीव रहते हैं पर्यावरण कहलाता है। प्रभावकारी दशाओं का संपूर्ण योग जिसमें जीव रहते हैं वही पर्यावरण कहलाता है। ऐसा किसने कहा? ए जी टांसले के अनुसार। ये देखिए परिभाषा है, आपको थोड़ा याद करना होगा।
समझा तो हम आपको दे रहे हैं, लेकिन आपको याद भी करना होगा। आगे हम देखेंगे जर्मन वैज्ञानिक एच फिटिंग के शब्दों में जीवों के पारिस्थितिक कारकों का योग क्या कहलाता है? पर्यावरण कहलाता है या पर्यावरण है। चौथा देखेंगे पर्यावरणविद एम जे हर्शकोविट्ज के अनुसार पर्यावरण उन सभी बाह्य दशाओं और प्रभावों का योग है जो पृष्ठ पर जैविक तत्वों के विकास चक्र को प्रभावित करते हैं। आगे देखेंगे हम पांचवी परिभाषा हम देखेंगे डी एच डेविस के अनुसार पर्यावरण से अभिप्राय मानव को चारों ओर से घेरे हुए उन सभी भौतिक दशाओं से है जिनमें न केवल वह रहता है अपितु जिनका प्रभाव उनकी आदतों एवं क्रियाओं पर भी स्पष्ट दिखाई देता है। डेविस जी कहते हैं कि पर्यावरण से अभिप्राय मानव को चारों ओर से घेरे हुए उन सभी भौतिक दशाओं से है जिसमें न वह केवल रहता है वही नहीं, अपितु जिसका प्रभाव उसके व्यवहार पर, उसके आदतों पर पड़ता है, उसकी क्रियाओं पर पड़ता है, वह भी पर्यावरण के अंतर्गत आते हैं। सारांश रूप में हम कह सकते हैं कि पर्यावरण सजीवों के जीवन और विकास को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करने वाली दशाओं का योग है। पर्यावरण क्या है? सजीवों के जीवनों और विकास को, मतलब जो यहाँ पर रहते हैं मानव रूप में, जान, जंतु जानवर या आपके जल में जो भी रहते हैं, उन सभी के विकास और जीवन को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करने वाली दशाओं का योग जो है, मतलब सभी को मिलाकर पर्यावरण बना हुआ है। अगला टॉपिक हमारा है पर्यावरण की संरचना तथा प्रकार, structure and types of the environment. पर्यावरण पृथ्वी के भौतिक और जैविक संघटकों से मिलकर बना है। इस आधारभूत संरचना के आधार पर पर्यावरण के दो प्रमुख प्रकार हैं। कौन-कौन से? भौतिक या अजैविक पर्यावरण और दूसरा कौन सा है? जैविक पर्यावरण। सबसे पहले हम देखेंगे भौतिक या अजैविक पर्यावरण क्या होता है। भौतिक दशाओं के आधार पर भौतिक पर्यावरण के तीन प्रकार होते हैं। पहला कौन सा होता है? स्थल मंडलीय पर्यावरण। स्थल मंडल के विभिन्न स्वरूपों के आधार पर स्थल मंडलीय पर्यावरण किसी पहाड़ी जैसी चोटी इकाई से लेकर विशाल पर्वतीय क्षेत्र तक विस्तृत हो सकता है। ये देखिए, ये जो नोट्स है आपको टेलीग्राम चैनल पर हमारे मिल जाएगा, वहाँ से आप नोट्स भी प्रिपेयर आप अपना कर सकते हैं, क्योंकि हर एक चैप्टर कराया जाएगा तो चैप्टर वाइज आप नोट्स बना सकते हैं या PDF कलेक्ट करके आप अच्छे से लर्न कर सकते हैं। मतलब चैप्टर फर्स्ट सेकंड सभी पीडीएफ्स को रख कर एक एक चैप्टर आसानी से रिवीजन कर सकते हैं जब मन चाहे आपका तब। बस वीडियो एक बार देख लीजिए, उसके बाद रिवीजन कर लेंगे, आपको अच्छे से याद भी हो जाएगा। यहाँ समझ लीजिए और याद करने वाला कार्य यहाँ पर लगभग याद भी हो जाएगा, लेकिन आप रिवीजन जान ही रहे हैं रिवीजन कितना आवश्यक होता है।
स्थल मंडल के विभिन्न स्वरूपों के आधार पर स्थल मंडलीय पर्यावरण किसी पहाड़ी जैसी चोटी इकाई से लेकर विशाल पर्वतीय क्षेत्र तक विस्तृत हो सकता है। पर्वतीय पर्यावरण, पठारी पर्यावरण, मैदानी पर्यावरण, घाटी पर्यावरण, सरिता पर्यावरण, नदी पर्यावरण, हिमनद पर्यावरण आदि इसके उदाहरण हैं। स्थल, स्थल से आप क्या समझते हैं? जैसे कि भूमि, भूमि से संबंधित जो भी चीज़ें हैं, पर्वत पे पर भी तो स्थल होता है, उसकी भी तो भूमि होती है, पठार की भी तो भूमि होती है, सतह होती है, मैदान की भी, हर चीज़ की स्थल मंडल के बारे में जब पढ़ेंगे तो वही क्या कहलाएगा, स्थल मंडलीय पर्यावरण। अगला हमारा हो गया जलमंडलीय पर्यावरण। पृथ्वी की सतह के लगभग तीन चौथाई भाग पर जलमंडल का विस्तार है। इसी कारण पृथ्वी को जलीय ग्रह भी कहा गया है। विस्तार, गहराई, स्थिरता व रासायनिक गुणों के आधार पर जल राशियों के अनेक प्रकार हैं। विधिक मापक वाली जलराशियों के पर्यावरण भी अनेक प्रकार के हैं, जैसे कि सागरीय पर्यावरण, सागर तटीय पर्यावरण, अगाध पर्यावरण, उथला सागर पर्यावरण, प्रवाल पर्यावरण आदि उसके उदाहरण हैं। मतलब जल से संबंधित जो भी चीज़ें हैं आपकी, सागर हुई, समुद्र हुआ और उथला सागर हुआ और प्रवाल भित्तियों का पर्यावरण हुआ, तो इन सभी चीज़ों को बारे में हम जलमंडलीय पर्यावरण में पढ़ेंगे। अगला हमारा कौन सा है? वायुमंडलीय पर्यावरण। वायुमंडलीय पर्यावरण में वायुमंडल के अभाव से सजीवों की कल्पना भी नहीं की जा सकती। मतलब हमारा वायुमंडल न रहे, ऑक्सीजन न रहे, गैसें न रहें उपलब्ध, हमारी जो वायुमंडल में गैसें हैं विभिन्न प्रकार की, वह न रहें तो जो सजीव हैं, मतलब हम लोग हैं, हम लोगों के जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। आप ऑक्सीजन के बिना जी पाएंगे? नहीं जी पाएंगे, तो कल्पना कैसे होगी। भूपृष्ठ पर विविध जलवायु दशाओं के आधार पर भिन्न भिन्न जलवायु कटिबंध पाए जाते हैं, जिनके पर्यावरण में स्पष्ट अंतर पाया जाता है। इसी प्रकार ऊंचाई के साथ साथ वायुमंडल के लक्षणों में परिवर्तन होता जाता है। इसी आधार पर विभिन्न मंडल या परतें पाई जाती हैं। वायुमंडल की क्षैतिक व लंबवत भिन्नताओं एवं विशिष्टताओं के आधार पर वायुमंडलीय पर्यावरण के अनेक प्रकार भी पाए जाते हैं। जैसे हो गया आपका उष्ण कटिबंधी पर्यावरण, शीतोष्ण कटिबंधी पर्यावरण, उपोष्ण पर्यावरण, शीत कटिबंधी पर्यावरण, ध्रुवीय पर्यावरण, क्षोभमंडलीय पर्यावरण आदि इसके प्रकार हैं। अगला हमारा क्या हो जाएगा? जैविक पर्यावरण। पहला हमने भौतिक पर्यावरण पढ़ा जिसमें तीन पार्ट थे, स्थल मंडली, जल मंडली, वायुमंडली। अब हम पढ़ेंगे जैविक पर्यावरण। जैविक पर्यावरण आखिर होता क्या है? जीवमंडल में उपस्थित सजीवों में वनस्पति, जंतु, सूक्ष्म जीव व मानव सम्मिलित हैं। स्थल मंडल, जलमंडल, वायुमंडल तीनों में ही विभिन्न जीवों की उपस्थिति पाई जाती है। पर्यावरण के घटक कौन-कौन से हैं? पर्यावरण के घटक जैसे कि अजैविक या भौतिक घटक या जैविक घटक। अजैविक या भौतिक घटक में जल, वायु, मृदा, सौर ताप, स्थलाकृति आदि आती हैं और जैविक में वनस्पति, जंतु, मानव।
जल, वायु ये सब अजैविक, मतलब इनमें जीवन नहीं होता है। जैविक घटक में वनस्पतियां होती हैं, जंतु होते हैं, मानव होते हैं। सौर ताप, मृदा, मृदा में मृदा भौतिक चीज़ों में आती है, जल भौतिक में आता है, वायु भौतिक में आता है, सौर ताप भी भौतिक में आता है। आगे देखेंगे हम, जीवन के आधार पर पर्यावरण के घटकों को दो भागों में बांटा जाता है। जीवन के आधार पर देखेंगे पर्यावरण घटक दो प्रकार के होते हैं, अजैविक घटक और जैविक घटक। अजैविक घटक में जलवायु, मृदा, ताप, ढाल आता है। जैविक में पादप, जंतु व मानव आता है। अब मानव क्रियाओं के आधार पर पर्यावरण के तत्वों के कितने भाग हैं? दो भाग हैं। कौन कौन से? प्राकृतिक पर्यावरण के तत्व जिसमें स्थानिक संबंध, स्थलाकृति, जल राशियां, जलवायु, मृदा, जीव जगत आदि आते हैं। और सांस्कृतिक पर्यावरण के तत्वों में मानव तथा उसके विभिन्न क्रियाकलाप आते हैं। अगला हमारा है प्रत्यक्ष या परोक्ष प्रभाव के आधार पर पर्यावरण के कारकों के कितने समूह हैं? दो समूह, प्रत्यक्ष कारक, अप्रत्यक्ष कारक। प्रत्यक्ष कारक में तापमान, आर्द्रता, मृदा, भूमिगत जल आता है। अप्रत्यक्ष कारक में स्थलाकृत वायु, समुद्र तल से ऊंचाई आदि आती है। आगे हम देखेंगे जल, स्थल एवं वायु के आधार पर पर्यावरण के घटकों को तीन भागों में बांट सकते हैं। कौन कौन से? जलवायु संबंधी कारक, स्थलीय कारक, जैविक कारक। जलवायु में सूर्य ताप, वायु तापमान, आर्द्रता, गैसें याद आती हैं। स्थलीय में मृदा, स्थलाकृत आदि आते हैं। और जैविक में वनस्पति, जीव जंतु व मानव होते हैं। आगे देखेंगे हम, जीव विज्ञानी ओस्टिंग ने 1948 में पर्यावरण के कारकों को पांच भागों में बांटा है। पहला पदार्थ जिसमें मृदा और जल आदि आते हैं, दशाएं जिसमें तापमान, प्रकाश आदि आते हैं, बल, वायु बल, गुरुत्वाकर्षण बल ये सब आते हैं। जीव में आता है वनस्पति तथा जीव जंतु, समय में आता है समय तो आप जानते ही हैं। फिर अगला हमारा टॉपिक है भौगोलिक दृष्टिकोण से पर्यावरण के प्रमुख कारक, जिसमें पहला कारक क्या है? भौगोलिक स्थिति, जियोग्राफिकल लोकेशन। भौगोलिक दृष्टिकोण से पर्यावरण के प्रमुख कारक कौन-कौन से हैं, जिसमें हम पहला पढ़ेंगे भौगोलिक स्थिति। स्थिति से अभिप्राय भूपृष्ठ पर किसी स्थान या क्रिया के स्थित होने से है। इसे भौगोलिक स्थिति भी कहते हैं। स्थिति में अक्षांशीय व देशांतरी विस्तार, स्थल तथा परिस्थिति सम्मिलित है। स्थिति को दो भागों में बांटा जाता है, ग्लोब पर स्थिति तथा प्रादेशिक स्थिति। हंटिंगटन के अनुसार ग्लोब पर किसी देश की स्थिति उसके भूगोल को समझने की कुंजी है। इसे अवस्थिति भी कहा जाता है। अक्षांशीय देशांतरी विस्तार से हमें उस स्थान या क्षेत्र की सामान्य भौगोलिक दशाओं की जानकारी होती है। ग्लोब में कहाँ पर आपका भारत देश है उसको कैसे आप पता लगाएंगे? अक्षांश याद कर लेंगे, देशांतर याद कर लेंगे।
ग्लोब में उतने अक्षांश और देशांतर पर देखेंगे तो आपका भारत मिल जाएगा। उदाहरणार्थ पाँच पाँच डिग्री अक्षांश पर स्थित क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय जलवायु दशाएं पाई जाएंगी तथा इसी के अनुरूप वहाँ वनस्पति जात, प्राणी जात तथा मानव व्यवसाय होंगे। तो मतलब अक्षांशों के माध्यम से जब वहाँ की परिस्थिति के बारे में कुछ बताया जाएगा तो उस अक्षांश, पूरे अक्षांश पर लागू होगा कि वहाँ पर ऐसी जलवायु हो जाएगी। अगला हमारा है धरातलीय स्वरूप, लैंड फॉर्म्स। पृथ्वी का धरातल सर्वत्र एक जैसा नहीं है, कहीं ऊंचा, कहीं नीचा, कहीं समतल तो कहीं ऊबड़ खाबड़ है। यह विविधता महाद्वीपीय स्तर से लेकर स्थानीय स्तर तक देखी जा सकती है। स्थल रूप या स्थलाकृति प्राकृतिक पर्यावरण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है, जो जलवायु, मृदा, वनस्पति, जीव जंतु तथा मानवीय क्रियाकलापों को प्रत्यक्षता प्रभावित करता है। धरातल पर दिखाई देने वाले प्रधान स्थल रूप तीन हैं। कौन कौन से? पर्वत, पठार, मैदान। इनमें भी संरचना, विस्तार, ऊंचाई आदि भिन्नताएं पाई जाती हैं। अगला हमारा कौन सा है? जलवायु। जलवायु अर्थात क्लाइमेट के बारे में हम देखेंगे। जलवायु पर्यावरण को नियंत्रित करने वाला प्रमुख कारक है, क्योंकि इसका प्रभाव पर्यावरण के अन्य कारकों जैसे वनस्पति, मृदा, जलराशियां, जीव जंतु व मानव पर अधिक पड़ता है। जलवायु प्रकाश, तापमान, वर्षा, आर्द्रता तथा वायु का सम्मिलित रूप है। जलवायु किसका किसका? प्रकाश का, तापमान का, वर्षा, आर्द्रता तथा वायु का सम्मिलित रूप है। अगला हमारा क्या है? मृदा अर्थात सॉइल। मृदा भूपृष्ठ की सबसे ऊपरी परत है, जिसकी रचना चट्टानों के अपक्षय तथा पौधों व जंतुओं के अपघटन से बनने वाले ह्यूमस से हुई है। पृथ्वी पर मृदा की विभिन्नता चट्टानों की विभिन्नता का द्योतक है। रंग, खनिज पदार्थ, कणों की मोटाई, कार्बनिक पदार्थ आदि के आधार पर मृदा अनेक प्रकार की होती हैं। मृदा का प्रभाव वनस्पति, जंतु व मानव पर स्पष्टता देखा जा सकता है। पांचवा हमारा है वाटर बॉडीज। पृथ्वी पर जल विभिन्न जलराशियों जैसे महासागर, समुद्र, झील, नदी आदि में तथा भूगर्भिक जल के रूप में उपलब्ध रहता है। जलराशियों के तीन स्वरूप देखने को मिलते हैं। पहला कौन सा? महासागरीय जल, जिसमें महासागर, सागर व खाड़ी आती हैं। धरातलीय जल, जिसमें नदी, तालाब, झील व प्रपात में जल पाए जाते हैं। भूमिगत जल जैसे कुआं, नलकूप व सोता, ये अलग अलग क्या है? स्रोत हैं। और हमारा लास्ट है प्राकृतिक वनस्पति, नेचुरल वेजिटेशन। पृथ्वी पर वनस्पति वृक्ष, झाड़, शाक इत्यादि रूपों में पाई जाती है। यह जलवायु, मृदा, जीव जंतु, मानव आदि पर्यावरण के तत्वों को प्रभावित करती हैं एवं स्वयं भी इनसे प्रभावित होती हैं। वनस्पति को जलवायु का नियंत्रक माना जाता है। यह तापमान को अधिक बढ़ने व घटने से रोकती है तथा वर्षा में सहायक होती है। अपरदन व मरुस्थलीकरण की प्रक्रिया को वनस्पति नियंत्रित करती है।
मृदा में पाए जाने वाले सूक्ष्म जीवाणु व कवक मृदा की उर्वरता को बढ़ाते हैं। जैसे कि उसमें जो सूक्ष्म जीवाणु या आप केचुआ ही देख लीजिए, मृदा की उर्वरता को बढ़ाता है। यह था आपका चैप्टर जिसमें आपने पर्यावरण के संघटक और उसके प्रकार, उसकी परिभाषा, उसके घटक के बारे में, उसकी संरचना के बारे में आपने देखा। अगला चैप्टर जल्द ही आएगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें, जिससे वह भी अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर सकें, क्योंकि यह चैप्टर फर्स्ट है। आपको नोट्स प्राप्त करना हो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें और कमेंट करें ज़रूर कि आपको और कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है और यह वीडियो समझ में आई या नहीं। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।